रविवार को हावड़ा जिले के Bankra रस्सीकल के पास Maktab Ghousul Wara की जानिब से मदरसे की 12 ऐसे बच्चों को सम्मान दिया गया जिन्होंने इस बार नाजरा मुकम्मल कर लिया। मकतब की जानिब से इस मौके पे एक जलसे का आयोजन किया गया था, जिसमें मदरसे के 12 खुशनसीब बच्चे एवं बच्चियों को विशेष रूप से सम्मानित किया गया। इस मौके पर हावड़ा और कोलकाता से भी कई गणमान्य इस जलसे में शामिल हुए। इस मौके पे वक्ताओं ने कहा है कि Maktab Ghousul Wara इस Bankra इलाके में बच्चों को इस्लामी शिक्षा सिखाने का काम कर रहा है, इसीलिए ऐसे संगठनों को हमें ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करना चाहिए। इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने में Maktab Ghousul Wara के मोहम्मद तनवीर हबीबी, मोहम्मद शाहिद हबीबी, मोहम्मद फैज़ नूरी, इरफानुल मुस्तफ़ा जियाई, हाफिजा मजदा पाविन साहिबा का अहम रोल रहा। इस मौके पे बच्चों के अभिभावक भी काफी संख्या में मौजूद थे। दुआ और दारूद सलाम के बाद इस कार्यक्रम का समापन हुआ।
बच्चों का तो हर साल बच्चों के दरमियान कुछ न कुछ बेहतरी, कुछ न कुछ तरक्की नज़र आई और तालीमी मेयार धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है और बेहतर होता जा रहा है। हम आपके इस चैनल के ज़रिए से ये पैगाम देना चाहते हैं कि हर मुस्लिम आबादी में मुसलमानों की जहाँ तादाद, जहाँ ज़िंदगी गुजारते हैं, मुसलमानों आबाद हैं, अपने अपने मोहल्ले, अपने अपने इलाके में ऐसे मकातिब कायम करें ताकि घर के जो बच्चे दीनी तालीम से दूर हो रहे हैं, ये दीनी तालीम की कमी और उसकी ज़रूरत को पूरी करें। ये Maktab Ghousul Wara अपने तौर पर जो काम कर रहा है, ये वक्त की अहम ज़रूरत को पूरी कर रहा है। अभी ज़रूरत है कि हर इलाके में ऐसे मकातिब कायम करें और यहाँ के जो मुसलमान हैं, यहाँ के जो बरादरान इस्लाम हैं, उनसे गुजारिश करेंगे कि वो लोग इनके अराकीन मुंतज़मीन, इसके नौजवान, इसके कारकुनान के साथ जुड़ जाएं और इसको और तरक्की की राह पर ले जाने के लिए जो मुमकिन कोशिश हो सके वो कोशिश करें। मेरा नाम सैयद आसिफ इकबाल मज़हरी है। मैं टिकियापाड़ा दारुल उलूम ज़ियाउल इस्लाम का नाज़िम आला हूँ।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोग्राम काफ़ी अच्छा रहा। शाहिद भाई, हमारे तनवीर भाई, इन्होंने काफ़ी अच्छा जो है इंतज़ाम किया। और बच्चों, सबसे बड़ी बात है कि ये जो बच्चे आज यहाँ जो तालीम पा रहे हैं, ये इस्लाम के एक बीज हैं जो इंशाअल्लाह इन एक एक बीज से इंशाअल्लाह इस्लाम के जो जो दरख्त होगा, इसमें लाखों सैकड़ों कितने जो है जो फल होंगे, इससे इस्लाम को जो है हर जगह जो है फैलेगा। और ये बच्चे जो है एक्चुअल ये मदर मदरसे जो है आज के दौर में जो मदरसे हैं ये।
और आलिम जो आलिम है, मुअल्लिम है, जो पढ़ा रहे हैं, इन लोगों की बहुत कुर्बानी है। इन लोगों इन इन्होंने अपने वक्त को सर्फ़ किया है लोगों में और हम लोगों तक Deen पहुँचाने के लिए। हम लोगों तक इनके ज़रिया Deen जो है पहुँचता है और ये हर इलाके के मदरस मदरसे में ये ज़िम्मेदारी है कि बच्चों के अंदर जो है सही ता, ता, सही Deen को सही जो है Deen का जो मकसद है इनको बताया जाए और बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह जो है इस चीज़ पे जो है इस चीज़ को सीखें और लोगों तक भी पहुँचाएँ।
सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा कर रहा हूँ जो इसके कारकुन हैं जनाब शाहिद और तनवीर और भी इनके साथ जुड़े हुए हैं। इन लोगों का कोई भी प्रॉब्लम होता है हम लोगों को बुलाते हैं, हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि आज जो रस्सी कल में आप लोग जानते हैं मीडिया के ज़रिया बहुत सा चीज़ जो है आप लोगों के सामने आया है। यहाँ पे बम, गोली, पत्थर बहुत कुछ चला है, लेकिन एक माहौल को सुनहरा तौर से तब्दील करना ये सबसे बड़ा चीज़ है। यहाँ पर जो है रास्ते में चलते वक्त जो है हम लोग एक टाइम था, अभी भी जो है है जो रास्ते में बैठ कर के ताश खेलना, लूडो खेलना, कैरम बोर्ड खेलना, उससे हट करके एक अलादा सुनहरा माहौल तैयार करना ये बहुत बड़ा बात है। और सबसे बड़ी बात है कि इस मक, मकतब का जो ऑर्गेनाइजेशन हुआ है, जो कुछ खर्च हुआ है, कोई अच्छा पूंजीपति या कोई बिजनेसमैन नहीं किया है। ये लोग जो है गरीब वर्ग से जो है दो रुपया, चार रुपया, पाँच रुपया, दस रुपया चंदा उठा करके और कुछ अपने प, प, पास से जो है लेकर के इसको ऑर्गेनाइज किए हैं। एक अच्छा माहौल दे रहे हैं, हम इसके लिए शुक्रगुजार हैं।
औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये Maktab Ghousul Wara Bankra रस्सीकल में हम लोग 2020 से यहाँ Maktab Ghousul Wara को काम में एग्ज़ाम कर रहे हैं, जिसमें से चार साल के बाद छः बच्ची छः बच्चा नाजरा मुकम्मल किए हैं। सर्टिफिकेट के तौर में हम लोग यहाँ दिया गया है। ये सबसे बड़े हमारे लिए खुशी की बात है। अभी फ़िलहाल तकरीबन 200 का लगभग में है। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग तो सोच के बहुत अच्छे हैं कि आगे चल के जो है आज हम लोग नाजरा का सर्टिफिकेट दिए हैं। आगे का हम लोग का सोच यही है कि आगे चल के यहाँ हम लोग हिफ्ज़ हिफ्ज़ भी कराएंगे। अगर मोहल्ला वाला का अगर सपोर्ट रहा, साथ रहा, हिफ्ज़ करा के अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा करके दस्तार भी दिया जाएगा। बच्चे Bankra के लोग यही अपील करते हैं कि ये ये लोग जो है अच्छा काम कर रहे हैं, हमारा साथ दे, हमारा तआवुन करे।
जी, आप क्या कहेंगे आज के इस प्रोग्राम के बारे में?
आज के इस प्रोग्राम के बारे में तो मैं बहुत कुछ कहना चाहता हूँ, लेकिन वक्त नहीं है, इसलिए कि हम लोगों का ये मेहनत जो है आज चार साल के बाद रंग लाई है और आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे किस तरह से बच्चे और बच्चों के सरपरस्त ने हम हम लोगों के इस प्रोग्राम में हिस्सा लिए और हम लोगों ने छः छः बारह बच्चे और बच्चे को मिलाकर ना नाजरा मुकम्मल का सनद और अवार्ड देने का काम आज किए हैं और इस तरह के काम हम लोग कई अंजाम दे दिए रखते हैं। हम लोगों के और भी एक कमेटी चलती है, उस कमेटी के लेकर और ये Maktab Ghousul Wara तो हमारे इलाके के लोकल कमेटी हम लोग बनाए हैं, इसके लिए चला रहे हैं। और हमारे इलाके के लोग बहुत ही अच्छे सपोर्ट में हैं। आप लोग देखे होंगे अभी हमारे हॉल के मालिक है या हमारे इलेक्ट्रिक सप्लायर है राजू हाजी साहब, ये सब हम लोगों को चार साल से सपोर्ट कर रहे हैं और हम लोग इसको आगे ले जाने का काम कर रहे हैं।
माशाअल्लाह बहुत अच्छा है, बच्चे लोग तालीम हासिल किए, बहुत अच्छे बच्चे लोग बहुत अच्छा तालीम हासिल किए, खुशी हुई हमारे इलाके के, बहुत अच्छा लगा और बढ़े और पढ़े और बस। मदरसा मदरसा बहुत अच्छे हैं, यहाँ के पढ़ाने जो मौलवी साहब वो लोग भी बहुत अच्छे हैं, सब चीज़ में ध्यान देते हैं, हर चीज़ अच्छा है, माशाअल्लाह बहुत अच्छा है।
माशाअल्लाह आज आज बारह बच्चों को सनद से नवाजा गया, अवार्ड से नवाजा गया और यहाँ की इंशाअल्लाह ताला अगर बाशिंदगान रस्सीकल साथ दिए तो आइंदा कल भी इससे बेहतर अवार्ड से नवाजा जाएगा। और साथ ही साथ हमारे असातिज़ा भी मेहनत कर रहे हैं, हमारी मौलमा भी मेहनत कर रही है और हमारे सैयद आसिफ इकबाल मजहरी साहब भी चार सालों से इस मदरसे मकतब की निगरानी कर रहे हैं और हमेशा इनसे हम उम्मीद रखें कि हमेशा निगरानी करते रहें ताकि ये बच्चे आगे चलकर इनका नाम रोशन हो और ये मुस्तकबिल को रोशन करें। अभी इस मदरसे में कम व बेश सवा दो सौ बच्चे हैं जो कुरान की तालीम हासिल कर रहे हैं, मदनी कायदा भी पढ़ते हैं, कुरान नाजरा पढ़ते हैं, तजवीज़ और मखारिज के साथ, तरतील के साथ कुरान पाक सिखाया जाता है। यहाँ पर तो फ़िलहाल रिहाइश का इंतज़ाम नहीं है, जो बाशिंदे हैं वही बच्चे यहाँ पर पढ़ते हैं, मकामी बच्चे हैं, पढ़ करके अपने अपने घरों में चले जाते हैं।
उम्रा और हज के सफर पर चले अल जना टूर एंड ट्रेवल्स के जरिए ह्यूज डिस्काउंट पर, जहां मुनासिब पैकेज में आपको अच्छी से अच्छी सर्विस प्रोवाइड की जाएगी। आपको मिलेगी बेस्ट फ्लाइट, बेस्ट होटल्स, वो भी बिल्कुल मक्का और मदीना के करीब। खाने में रहेगी बुफे सर्विस। तो फिर दिए गए नंबर पर कॉल करें और अभी उम्रा की सीट बुक करें इस नंबर पर।
Hello, myself Doctor Tanveer Ahmed, founder of TVR Health Care. हमारे यहाँ पे proper cancer clinic, diabetic, cardiologic, orthopaedic और जो भी डिपार्टमेंट है सब एक छत के नीचे सब कुछ प्रोवाइड किया जा रहा है।
और आपका proper diagnostic blood test, echo, ECG, CT, MRI की फैसिलिटी भी हम लोग दे रहे हैं विद प्रॉपर एम्बुलेंस सर्विस और डे केयर। तो किसी को कोई भी सर्विस और कोई भी हेल्प लेना हो तो हमारे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। Thank you.
ब्लैंकेट बुकिंग करने के लिए इस नंबर पर बुक करें eight one double zero nine five seven double six nine पर आप बुकिंग कर सकते हैं।